दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे ऑप्शन के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी मदद से आप अपने बड़े से बड़े काम को बहुत आसान तरीके से कर पाएंगे। हम बात करने वाले हैं print merge के बारे में। दोस्तों, आप एम एस वर्ड में मेल मर्ज के बारे में तो अच्छी तरीके से जानते होंगे। सेम इसी तरीके से आपका Corel में एक ऑप्शन है print merge का, जिसकी मदद से आप बल्क में बहुत सारे आईडी कार्ड्स, विजिटिंग कार्ड्स या फिर वेडिंग कार्ड्स या हम कह सकते हैं डिप्लोमा या सर्टिफिकेट, आइडेंटिटी कार्ड, ये सभी चीज़ें आसानी से डिज़ाइन कर पाएंगे। अगर आपको हज़ार आईडी कार्ड यहाँ पर डिज़ाइन करने हैं तो आपको ज़रूरी नहीं है कि उन हज़ार आईडी कार्ड्स के अंदर हर एक पर्सन की डिटेल आपको एक एक करके टाइप करनी पड़े। आपको केवल एक एक्सेल शीट तैयार कर लेनी है जिसकी मदद से आप एक फॉर्मेट बना करके हज़ार आईडी कार्ड या डिप्लोमा या सर्टिफिकेट हो या फिर लाखों डिप्लोमा या सर्टिफिकेट हो, वो एक क्लिक से जनरेट कर सकते हैं। तो बहुत ही कमाल का ऑप्शन है Corel में print merge का ऑप्शन। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं कि आप किस तरीके से print merge का ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं coreldraw के अंदर। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, आप एक एक स्टेप को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। अगर आपने एक भी स्टेप यहाँ पर मिस किया तो आप इसे अच्छी तरीके से नहीं समझ पाएंगे और ना ही इसका यूज़ आप अच्छी तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मेल मर्ज का इस्तेमाल करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक आई कार्ड लिया हुआ है और इसका जो साइज हमने रखा है वो 3.375 इंचेस इंटू 2.125 इंचेस हमने यहाँ पर रखा हुआ है। आप अपने हिसाब से जो भी साइज रखना चाहें वो रख सकते हैं, बट स्टैंडर्ड साइज जो होता है वो आईडी कार्ड का यही होता है। तो यहाँ पर अगर आपको साइज सेट करना नहीं आता तो मैं वो भी आपको एक बार बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर फाइल पर जाकर के न्यू पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने काफी सारे पेजेस हमें यहाँ पर दिखाई देंगे। तो coreldraw का जो डिफॉल्ट साइज है वो हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हुए ओके कर रहे हैं। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो साइज है वो यहाँ पर ए फोर पेपर का हमारा यहाँ पर साइज हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ से आप अपने हाइट और विड्थ को यहाँ पर अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने यूनिट को सिलेक्ट कर सकते हैं, आप उसे इंचेस में सेट करना चाहते हैं, मिलीमीटर में सेट करना चाहते हैं, पॉइंट्स में करना चाहते हैं, पिक्सल्स में करना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसे इंचेस में सेट करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर इंचेस को सिलेक्ट करेंगे। इंचेस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी विड्थ और यहाँ पर हमें हाइट देनी होगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो हाइट है वो 3.375 इंचेस है। तो हम यहाँ पर 3.375 इंचेस डालते हुए एंटर प्रेस करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो विड्थ है यहाँ पर हमारी है 2.125। तो हम इस पेज पर आकर के 2.125 डाल करके एंटर प्रेस करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे आई कार्ड का जो साइज है वो यहाँ पर सेट हो चुका है। अगर हम यहाँ से इस वाले आई कार्ड को यहाँ से कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर अपने दूसरे पेज पर जाकर के पेस्ट करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका साइज बिल्कुल एक्यूरेट है। आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है पी। जैसे ही आप पी प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्यूरेट पोजीशन में हमारा आई कार्ड यहाँ पर सेट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने पेजेस का यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। दोस्तों प्रिंट करने से पहले सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है पेज का सेटअप करना। तो जो भी चीज आप डिजाइन करते हैं सबसे पहले आपको अपना साइज सेट कर लेना है और उसके बाद आप अपने डिजाइन को यहाँ पर कंटिन्यू स्टार्ट कर सकते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो यहाँ पर print merge का है, तो हम आगे बढ़ते हैं print merge की तरफ। इस वाली ओरिजिनल फाइल को हम यहाँ से फिलहाल कैंसिल कर देते हैं।
और हम इस वाली डुप्लीकेट फाइल पर यहाँ पर print merge का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर जो भी आईडी कार्ड बना रहे हैं उन सभी पर्सन की डिटेल्स हमें excel शीट में यहाँ पर टाइप करके रखनी होगी, जो कि हमने यहाँ पर पहले से ही कर रखी है।
तो दोस्तों यहाँ पर आपने जो भी excel की फाइल बना रखी है उसकी एक्सटेंशन आपको यहाँ पर चेंज करनी होगी। किस तरीके से करना है आइए जानते हैं।
दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक excel शीट बनाई हुई है जिसके अंदर हमने स्टूडेंट्स का नाम, रोल नंबर, उसके course, date of joining, mobile number और आईडी नंबर, ये सभी डिटेल्स हमने यहाँ पर टाइप कर रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट ऑफ ज्वाइनिंग और मोबाइल नंबर हमने यहाँ पर सेम कॉपी पेस्ट कर रखा है, बाकी सभी डिटेल्स यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग है। दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हमारे पास केवल एक आईडी कार्ड का डिजाइन हमने यहाँ पर कर रखा है। अगर आपको आई कार्ड डिजाइन करना नहीं आता तो मैं इसकी भी एक सेपरेट वीडियो बना करके आपको दे दूंगा, आप उसे देख करके अपने आई कार्ड को डिजाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर नौ स्टूडेंट्स का यहाँ पर डेटा टाइप किया हुआ है और Corel के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारे पास केवल एक ही आईडी कार्ड है और हम चाहते हैं कि उन नौ के नौ स्टूडेंट्स का यहाँ पर आई कार्ड बनकर तैयार हो जाए ऑटोमेटिकली। तो उसे आप किस तरीके से कर सकते हैं आइए जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमें यहाँ पर excel शीट में आना होगा वापस से और इस फाइल को एक बार सेव एज करना होगा। सेव एज कैसे करते हैं, सबसे पहले आपको जाना है फाइल वाले ऑप्शन पर, यहाँ पर आपको सेव एज पे क्लिक करना होगा। सेव एज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप ब्राउज ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जहां पर जिस लोकेशन में इस फाइल को सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। आप चाहे डेस्कटॉप पे करना चाहें या माई डॉक्यूमेंट में करना चाहें, आप अपने हिसाब से लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम सेम लोकेशन में फाइल को सेव करने वाले हैं, बस यहाँ पर हम फाइल का नाम चेंज कर देंगे। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर नाम डाल देते हैं student ID card. दोस्तों नाम चेंज करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देगा सेव एज टाइप का, इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा CSV कॉमा डेलिमिटेड का, आपको इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सेव वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो Corel आपकी फाइल को यहाँ पर एक्सेस नहीं कर पाएगा। आपको वापस से Corel में आ जाना है और उसके बाद आपको आना है फाइल वाले ऑप्शन पर। फाइल ऑप्शन पर आने के बाद यहाँ नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है print merge का। print merge में आप सबसे पहला ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको लिखा हुआ दिखाई देगा Create Load Print Merge, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको ऊपर की तरफ यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा import डाटा सोर्स का, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी excel की वो फाइल यहाँ पर दिखाई दे जाएगी CSV वाली, जिसकी एक्सटेंशन हमने यहाँ पर चेंज की थी। अगर आपको ये फाइल दिखाई ना दे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑल सपोर्टेड फॉर्मेट्स का, या तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए या तो फिर आप नीचे की तरफ देख सकते हैं आपको यहाँ पर CSV का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो केवल वही फाइल आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो यहाँ पर हम ऑल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए अपनी इसी फाइल को यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर इसे ओपन कर देंगे। दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पर फाइल को ओपन करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी सभी फील्ड यहाँ पर हमें दिखाई दे जाएगी, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे रिकॉर्ड के हिसाब से स्टूडेंट्स का नाम, उसका roll number, course, date of joining, mobile number और स्क्रॉल करके अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो आईडी नंबर हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएगा।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको टिक मार्क का एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें नौ के नौ रिकॉर्ड्स पर यहाँ पर टिक मार्क आपको दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर आप इसमें से किसी भी स्टूडेंट का आई कार्ड नहीं बनाना चाहते हैं तो उस वाले टिक मार्क को आप यहाँ से हटा सकते हैं। जिस भी स्टूडेंट का टिक मार्क आप यहाँ से हटा देंगे उसका आई कार्ड यहाँ पर जनरेट नहीं होगा। तो हम यहाँ पर सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पर आई कार्ड बनाने वाले हैं, तो हमने सभी ऑप्शन पर यहाँ पर टिक कर रखा है। इसके बाद हमें यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे हम यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तो यहाँ पर एक और ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे जाएगा print merge का, और यहाँ पर आपकी सभी फील्ड्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी जितनी भी फील्ड्स हमने excel शीट में बनाई थी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने आईडी कार्ड में अपने नाम को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको सबसे पहले नाम को केवल सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ से मोहन कुमार को सिलेक्ट कर रहे हैं और उसकी जगह यहाँ पर हम स्टूडेंट नेम को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर आपको स्टूडेंट नेम सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है इंसर्ट फील्ड का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट नेम का आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से आपको यहाँ पर रोल नंबर को भी इंसर्ट करा लेना है। तो हम यहाँ से रोल नंबर को सिलेक्ट कर रहे हैं और सिलेक्ट करने के बाद वापस से हम यहाँ पर अपनी फील्ड को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर रोल नंबर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इंसर्ट फील्ड का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको वापस से क्लिक कर देना है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर रोल नंबर आपका आ जाएगा और इसी तरीके से आपको बाकी की सभी फील्ड्स को यहाँ पर फटाफट इंसर्ट कर लेना है। तो हमने यहाँ पर कोर्स को सिलेक्ट करके यहाँ पर इंसर्ट फील्ड पे क्लिक कर दिया तो कोर्स भी हमारा यहाँ पर शो हो गया। इसी तरीके से हम फटाफट बाकी के सभी फील्ड्स को इंसर्ट कर लेते हैं। यहाँ से हमने डेट ऑफ ज्वाइनिंग को सिलेक्ट किया, इंसर्ट किया, यहाँ से हमने मोबाइल नंबर को सिलेक्ट किया, इंसर्ट किया और इसी तरीके से यहाँ से हमने आईडी नंबर को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर इंसर्ट मर्ज फील्ड पे क्लिक कर दिया। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी सभी फील्ड्स यहाँ पर इंसर्ट हो चुकी हैं। इंसर्ट के बाद आप यहाँ पर चाहें तो अपनी फील्ड को यहाँ पर अपडेट भी कर सकते हैं अगर आपने कोई चेंजेस की है तो। फिलहाल इस ऑप्शन का हम इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, क्रिएट मर्ज डॉक्यूमेंट का और दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई देता है print merge डॉक्यूमेंट का। अगर आप इसका प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो डायरेक्टली print merge डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक कर सकते हैं। हम यहाँ पर फिलहाल सबसे पहले इस आईडी कार्ड को क्रिएट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर इस फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा ये टाइम लेगा और उसके बाद आप नीचे की तरफ देख सकते हैं हमारे सभी आईडी कार्ड्स यहाँ पर जनरेट हो चुके हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं नाम आदित्य है। पेज नंबर सिक्स पर जाऊंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विनोद कुमार आ गया। सेवन नंबर पर जाऊंगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पवन कुमार और बाकी की डिटेल्स भी आप यहाँ पर देख सकते हैं चेंज हो रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप केवल आईडी कार्ड ही नहीं बल्कि कोई भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कोई भी डिप्लोमा आप बना रहे हैं या फिर कोई भी सर्टिफिकेट आप यहाँ पर तैयार कर रहे हैं, उन सभी सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा के अंदर आप यहाँ पर excel द्वारा डाटा को यहाँ पर इनपुट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है जिसकी मदद से आप मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर एक क्लिक से क्रिएट कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सभी डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर इमेज जो हमने लगाई है वो सब में सेम है। तो दोस्तों इमेज के बारे में मैं आपको सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि अगर मैं इमेज को इसमें ऐड करता तो ये बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटिव और बहुत ही ज्यादा लेंथी वीडियो बन जाती, इसलिए मैंने इमेज के पार्ट को इस वीडियो में कवर नहीं किया है। इसका नेक्स्ट पार्ट आपको बनाकर दूंगा जिसमें मैं आपको यहाँ पर इमेज लगाना बताऊंगा कि आप एक साथ मल्टीपल इमेजेस को किस तरीके से CorelDRAW में सेटअप कर सकते हैं।
I hope अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।